नमस्कार मैं रश्मी शर्मा और आप देख रहे हैं वीके निउस सुशान के सियूसाइट की बार बॉलिवुड में नेपोटीजम पर बहस तेज हो गई है और खासकर कंगना रनावत ने मोर्चा खोल दिया है और वो रूस नईने सवाल खड़े कर रही है वैसे कंगना का रितिक रोशन के साथ जगड़ा और विवात पुरानी बात है इन दोनों के बीच ये सालों से चल रहा है अकसर कंगना रितिक पर निशाना साधते हुए नजर आती है और वहीं एक्टर कंगना के नाम से भी बच्चते फिरते हैं कथित अफ़ेर के खुलासे के बाद से ही ये दोनों स्टार्स एक दूसरे के आमने सामने रहते हैं ऐसे में एक्टरिस ने एक बार फिर से रितिक को लेकर ऐसे बात बोल दी जिसे सुनने के बाद शायद उनकी नींद उड़ जाए दरसल कगना रनावत ने हाल ही में एक इंटर्वियो में अपने सफर की बारे में बताते हुए कहा कि उन्हें अपने एक एक्स के चलते पैसो की लाल जी जैसे टैक्स सुनने को मिले थे लेकिन आज उन्हें गर्व है कि उनका मुंबई में अपना खुद का घर एक आलिशान दफ्तर है जबकि उनका एक एक एक्स किराय के घर में रहता है जिसका किराया उसके पापा भड़ते हैं कंगना का निशाना साफ तोर पर रितिक की और था कंगना रनावत ने इस इंटर्व्य में ये कहा कि जब वे अपने सफर को देखती हैं तो उन्हें काफी गर्व होता है क्योंकि जब मैंने शुरुवात की थी तब मेरी कोई भोतिक महत्व कांशाय नहीं थी लेकिन कुछ सालों पहले ही जब मेरा अपने एक्स के साथ जगड़ा हुआ और फिर कानूनी लड़ाई चली तो मुझे पता चला कि मैं एक छोटे शहर की लड़की हूँ जो पैसों के पीछे भागती है इस मुद्दे को उस वक्त बनाया गया था कंगना कहती है कि कैसे लड़कियों को किन-किन आधारों पर जज़ किया जाता है शायद एक महिला होने के नाते वो पैसों को भले ही न देखती हो लेकिन बहरी लोगों के नजरिये से इस तरह देखा जाता है कि वो एक छोटे शहर की लड़की है जो सोने की तलाश में है ये कुछ इतने भद्दे तरीके से कहा जाता है कि आपकी जिन्दगी को बदल सकता है जाहिर है कंगना ने फिर रितिक को छेड़ दिया है वैसे भी कंगना को बोल्ड अंदास के लिए जाना जाता है और मुखर होकर सब के खिलाफ बोलती है इन दिनों कंगना ने बॉलिवुट में नेपोटीजम करने बालों की नीद उड़ा रखी है आएए देखते हैं क्या कहा कंगना ने लेकिन अब तो मैं इनके पीछे पर जाओंगी और मैं इनकी वाट लगा दूँगी एक एक को एक्सपोज करूगी तो सुना आपने कंगना ने पहले ही चैलेंज कर दिया है कि लोगों ने गलत शक्स से पंगा लिया है और वो इन्हें छोडने वाली नहीं है आप देखना होगा कि कंगना की इस बयान पर रितिक का क्या रियक्शन होता है खबर पर आपकी जो विराय हो आप कमेंट बॉक्स मुझे बता सकते हैं वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें जैहिन वंदे मात्रव